Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए SPECIALITY CHEMICALS की यहाँ पे बात करेंगे। और स्पेशलिटी केमिकल कहाँ नहीं यूज होते हैं, मतलब ये केमिकल्स हर तरीके से, चाहे वो फार्मा इंडस्ट्री हो, चाहे वो पर्सनल केयर सेगमेंट हो, एफएमसीजी सेगमेंट हो, फूड एडिटिव, फूड प्रिजर्वेटिव, हर जगह के लिए ये यूज होते हैं। अब स्पेशलिटी केमिकल के यहाँ पे तीन जबरदस्त share, Fine Organics, Vinati Organics, Aarti Industries, बड़ा नाम इनका है। पिछले कुछ टाइम में अगर आप देखो तो इन स्टॉक्स ने खूब कमाई करके आपको दी है, लेकिन अभी गिरावट चल रही है। सारे शेयर सस्ते में है तो इन शेयर में भी सस्ता जो है ये भी सस्ते में मिल रहा है, लेकिन डिमांड इतनी कम नहीं हुई है इन प्रोडक्ट्स की, इन कंपनीज की, और आने वाले टाइम पे मुझे लगता है कि बहुत तेजी ये दिखा सकते हैं। क्या कुछ चल रहा है आजकल की डेट में, टेक्निकल फंडामेंटल वाइज भी देखते हैं शेयर में इन तीनों शेयर्स को एक एक करके। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। साथ में अगर आप technical analysis सीखना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पे क्लिक करके। पूरा end to end series started है और लोगों ने फायदा लेना स्टार्ट कर दिया है। प्रैक्टिस करते करते अब लोग लाइव ट्रेडिंग पे, लाइव इन्वेस्टमेंट पे जा चुके हैं। technical analysis जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है एक रिटेल इन्वेस्टर पर्सपेक्टिव से, तो सीखनी जरूर चाहिए। और यहाँ पे देखिए वो पूरी की पूरी सीरीज जो है व्यूअर्स की डिमांड पे स्टार्ट की गई है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो उसको ज्वाइन बटन पे क्लिक करके। फिलहाल हम बात करते हैं यहाँ पे SPECIALITY CHEMICALS के तीन शेयर्स की। Fine organic industries से स्टार्ट करूंगा। छोटा सा शेयर है, बढ़िया शेयर मैं कहूंगा इसको। अगर आप इसके डिटेल देखें, मार्केट में नया है, डेट फ्री शेयर है, अच्छी कमाई है, रेवेन्यू अच्छा है, नो डाउट बहुत ही बढ़िया शेयर ये है। ज़्यादा टाइम हुआ नहीं मार्केट में आए हुए, लेकिन बढ़िया क्वालिटी का शेयर ये है। अब ऐसे माहौल में अगर आप देखो इस शेयर को खरीदने की सोचो, आप कहोगे यार कितनी गिरावट अभी इसमें आई है, कितना करेक्शन और आने वाले टाइम पर आ सकता है अगर मैं खरीदना इसको चाहूँ तो। देखिए ये स्टॉक मान के चलिए पीक इसका 2500 था, 2500 से गिर के ये 1500 तक आया था और वहां से इसने पॉजिटिविटी दिखाई है, काफी अच्छी पॉजिटिविटी दिखाई। अगर मैं यहाँ पे देखूं जहां से ये वापस आया ना, देखिए prior resistance can become support, technical analysis का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। देखिए प्रायर रेजिस्टेंस यहाँ पे सपोर्ट का काम किया और वहां से पॉजिटिविटी यहाँ पे वीकली पे देखने को मिल रही है, अच्छी बात है। लेकिन अगर हम थोड़ा और छोटे टाइम फ्रेम में जाए और समझने की कोशिश करें कि आवरली में या डेली में क्या दिख रहा है। डेली में देखिए, अगर मैं डेली में यहाँ पे देखने की कोशिश, 2 आवर, ये 2 आवर का चार्ट मेरे पास है और मैं कोशिश करूंगा यहाँ पे डेली पे जाके, डेली पे आप देख सकते हो, डेली टाइम फ्रेम में अगर मैं देखूँ यहाँ पे तो एक बहुत ही बढ़िया जोन में ये स्टॉक धीरे धीरे जाने वाला है। अब आप कहोगे बहुत ही बढ़िया जोन से क्या मतलब आपका, देखिए ये डाउन ट्रेंड की जो लाइन चल रही है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे पार होती हुई नजर आ रही है धीरे धीरे करके, और मुझे लगता है कहीं ना कहीं जब ये लाइन पार हो जाएगी, 2000 का ये लेवल पार हो जाएगा, तो एक काफ़ी उम्मीद, काफ़ी पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। स्टॉप लॉस आपके पास रहेगा 1840 का। तो इसीलिए अगर आप किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो तो एक पॉजिटिविटी एटलीस्ट आपको डेली में दिखे तो बढ़िया रहेगा। अगर मैं यहाँ पे देखूँ, देखिए हाई बनाया, अब ये हायर लो बनता हुआ दिख रहा है, लेकिन अगला हाई जो है पार करना जरूरी है, यानी कि 2100 के लेवल पे, और ये डाउन ट्रेंड की लाइन भी इसमें साथ के साथ पार हो जाएगी। तो ये डेली पैटर्न पे आपको देखने को मिल रहा है। अब इसी चीज को आगे मैं अगर देखूं यहाँ पे आवरली पे, आवरली व्यू को अगर आप देखो तो आपको पिक्चर और क्लियर हो जाएगी। आप कहोगे ये तो मुझे head and shoulder kind of position देखने को मिल रही है। भाई बिल्कुल डेफिनेटली, ये देखिए अब आप इसी चीज़ को अब आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि आप जरा ध्यान दें और ध्यान से समझे। देखिए बिल्कुल आपको ऐसा लग रहा हो कि हाँ यार ये लेवल पार हो जाए तो एक पॉजिटिविटी, एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। मेंबर्स मैं आपसे ये कहूँगा कि भैया आप इसमें देखो, ये आपका जॉइंट है, देखिए स्टेज कैटेगरी का जॉइंट आपको देखने को मिल रहा है, पॉजिटिविटी आपको जरूर देखने को मिलेगी। स्टॉप लॉस आपके पास ऑलरेडी रेडी है यहाँ पे, और एंट्री तभी जब ये लेवल पार हो, क्योंकि पहले एंट्री नहीं भाई, पूरी चीज़ें रिजॉल्व हो तभी एंट्री करें तो बेहतरीन। और फिलहाल अगर मैं देखूँ स्टॉक में ऑलरेडी अगर फॉर्मेशन आप देखो तो हायर हाई बन चुका है, हायर लो बनता हुआ नजर आ रहा है और ये करेक्शन रिजॉल्व होना इंपॉर्टेंट है। ये तो एक स्टॉक है स्पेशलिटी केमिकल का। अगले स्टॉक की तरफ देखते हैं जो हमारे पास है Vinati Organics. देखिए यहाँ पे जब भी हम बात करते हैं कुछ ना कुछ आपको technical analysis पर्सपेक्टिव से जरूर सीखने को मिलता है। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन 8,000 करोड़, 791 का प्राइस है। Vinati Organics again profit growth, sales growth बहुत ही बढ़िया, डेट फ्री कंपनी, डेट तो उधार तो है ही नहीं, मतलब फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, वीक तो है नहीं। और इसके बाद फिर हम Aarti Industries के ऊपर चलेंगे, जरा Vinati Organics के हालचाल देख लेते हैं पहले कैसा है। Vinati Organics अगर देखते हैं तो Fine Organics से मैं कहूँगा ये अभी इसकी स्टेट थोड़ा सा वीक अभी देखने को मिल रही है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे देखूँ जो पॉजिटिविटी की ओर, अगर यहाँ पे आप देखो कि बहुत ही आवरली पे बड़ी बाइंग यहाँ पे हुई है। देखिए इतनी बड़ी बाइंग का टावर आज देखने को मिला, बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब इंपॉर्टेंट लेवल, जरा ध्यान रखें इंपॉर्टेंट लेवल आपको यार इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है। देखिए यहाँ पे ये रेंज काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है 860 की। अब मैं यहाँ पर अगर बात करूँ, देखिए इसने बिल्कुल लो बनाया, लो बनाने के बाद दोबारा उसी के आसपास का लो बनाया, यानी कि डबल बॉटम आप इसको कहोगे, लेकिन फिलहाल जंप लेने की कोशिश जरूर की है और एक रेंज में ट्रेड कर रहा है जिसका बॉटम पॉइंट ये है। धीरे धीरे रेंज कॉन्ट्रैक्ट जरूर होती है हुई नजर आ रही है, लेकिन 820 का लेवल पार करना सबसे इंपॉर्टेंट है पहले इसका। ये बड़ा बाइंग वॉल्यूम काफी इंपॉर्टेंट पॉजिटिविटी यहाँ पे स्टॉक पर दिखा रहा है, अच्छी पॉजिटिविटी। अब Vinati Organics को हम यहीं पे नहीं देखेंगे, हम इसको बड़े टाइम फ्रेम पे भी समझने की कोशिश करेंगे। देखिए स्टार्ट करते हैं वीकली से। वीकली से अगर आप देखोगे यहाँ पे मैं, क्योंकि मैंने ये देखिए वीकली पे अगर आप इसका पीक देखोगे तो 1200 के लेवल से ये गिरा है और ऑलमोस्ट 200 वीक्स के बॉटम पॉइंट पे 200 वीक्स का ये लेवल है, ऑलमोस्ट 600 के आसपास ये आया है। वहां से पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है, जो कि अच्छी बात इस स्टॉक के लिए लग रही है, लेकिन इसको सस्टेन कर पाता है या नहीं कर पाता वही देखने वाली बात है। और अगर मैं यहाँ पे आपको लेके चलो इसके डेली टाइम फ्रेम में, क्या डेली टाइम फ्रेम में मुझे रिवर्सल मुझे तभी दिखेगा जब ये लेवल इसका पार होगा, 840 का लेवल जो है पार होगा, तब हम कहेंगे एक पॉजिटिविटी इसमें देखने को मिल रही है। अगला रेजिस्टेंस फिर ऊपर देखने को मिलेगा 1000 के लेवल पे। ये देखिए थोड़ा सा ट्रेंड रिवर्सल को समझने की कोशिश कीजिए, ऑलरेडी मैं वीडियो आपके लिए पोस्ट कर चुका हूँ ट्रेंड रिवर्सल के। हायर हाई हायर लो की सीरीज बननी चाहिए, क्योंकि अभी तक डाउन ट्रेंड में जब तक चल रहा है स्टॉक तब तक लोअर लो और लोअर हाई की सीरीज बनती है। और ऐसे टाइम पे मैं कहूँगा स्टॉप लॉसेस अपने जरूर लगाएं, बिना स्टॉप लॉसेस के साथ मार्केट में जाना ही नहीं है, चाहे आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो तो। अब चलते हैं अगले स्टॉक की तरफ जो है हमारे पास है Aarti Industries. पिछले टाइम में Aarti Industries में बड़ी गिरावट आपने यहाँ पे देखी होगी और 830 के लेवल पे अभी फिलहाल ही है।
नो डाउट इस स्टॉक को भी अगर आप देखोगे 24% का प्रॉफिट ग्रोथ, बीच में कई रेड वेड की न्यूज़ भी Aarti Industries के ऊपर आई थी, 16% का सेल्स ग्रोथ, 1800 करोड़ का डेट कंपनी के ऊपर जरूर है, लेकिन अभी के व्यू के हिसाब से हम देखते हैं कि कितना गिरा और कहां तक गिर रहा है, क्योंकि स्पेशलिटी केमिकल की रिक्वायरमेंट जो है भैया वो कम नहीं होने वाली अभी Aarti Industries को देखें, क्योंकि चाहे किसी भी सेगमेंट में काम करें जो है स्पेशलिटी केमिकल अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो कि बॉटम 678 का बनाने के बाद काफ़ी पॉजिटिविटी इसमें आई है और ये मान के चलिए कि 19-20 के बाद लगातार जंपिंग मोड में ये स्टॉक चल रहा है। आप ये डेली टाइम फ्रेम पे देख रहे हो और एक टाइम पे ये 1070 के आसपास था, वहाँ से गिर के इतने नीचे गया और अब एकदम तेजी इन्होंने पकड़ ली है। अब अगर बात करूं मैं यहाँ पे आवरली पैटर्न पे, आवरली पैटर्न पे क्या कुछ व्यू मुझे देखने को मिल रहा है वो देखिए, समझने की कोशिश कीजिए। यही चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि आपको जो देखना है वो ये देखना है कि ट्रेंड रिवर्सल हुआ कि नहीं हुआ। बॉटम आप देख सकते हो, हाई बनाया, लो बनाया, हायर लो है देखिए, फिर ये हाई पार हो जाता है देखिए, उसके बाद फिर से बनता है हायर लो। हायर लो बनने के बाद आपको बस ये है कि जैसे आपके पास ये बॉटम जॉइंट मिल जाता है आपको, इस जॉइंट के बाद आपके पास ये स्टॉप लॉस आ गया इसका बॉटम, फिर आपने एंट्री करी, नया हाई बनाया, नया हाई बनाने के बाद फिर से आपके पास एक जॉइंट आ गया, जॉइंट का लो आपका स्टॉप लॉस होता है, रिजॉल्व होते ही देखिए फिर से एंट्री करी आपने, फिर से पॉजिटिविटी। अब देख सकते हैं कि किस तरीके से ये पॉजिटिविटी आगे फ्लो कर रही है, बहुत ही बढ़िया तरीके से मूव कर रहा है, धीरे धीरे करके बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आवरली पे देखने को मिल रहा है, क्या डेली पे भी देखने को मिल रहा है, वो आपने ऑलरेडी देखा कि डेली पे धीरे धीरे करके मूवमेंट अपसाइड देखने को मिल रही है। लेकिन चाहे कोई भी ट्रेड हो, छोटा हो बड़ा हो, स्टॉक आपको अभी के टाइम पे अगर आप ट्रेड लेने की कोशिश कर रहे हो तो स्टॉप लॉसेस जरूर लगाने हैं। मार्केट की फ्लक्चुएशन, मार्केट की वॉलेटिलिटी पे अभी किसी को कुछ भी विश्वास नहीं है। जहां पे भी आपको अगर स्ट्रेंथ दिख रही है, बाइंग की कोशिश कर रहे हो तो स्टॉप लॉसेस के साथ, बिना स्टॉप लॉसेस के अभी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इंडिया के अंदर लॉकडाउन की स्थिति जो है वो आने वाले टाइम पे बढ़ सकता है। जो लॉकडाउन अगर बढ़ेगा तो मार्केट में गिरावट आ सकती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट शेयर है जहाँ पे रिवर्सल दिख रहा है, खास करके फार्मा शेयर में रिवर्सल आपको देखने को मिलेगा, आपको FMCG sector में रिवर्सल देखने को मिलेगा। उसके अलावा कुछ चुनिंदा शेयर जैसे आपके इंश्योरेंस कंपनीज एंड ऑल में भी हल्का फुल्का रिवर्सल के साइन अभी देखने को मिल रहे हैं। 100% ऐसा नहीं कह सकते कि रिवर्सल हो रहा है, लेकिन जैसे बायोकॉन, हिंदुस्तान यूनिलीवर, इसमें बहुत तेजी और इनमें रिवर्सल बहुत तेजी से हो गया, वो हम ऑलरेडी आवरली पे हम आइडेंटिफाई कर चुके थे। और इसी तरीके से आइडेंटिफाई करना है, कोई अलग से रूल तो है नहीं। सिंपल बेसिक आपका जो लोअर लो और लोअर हाई का सीरीज था वो टूटना चाहिए और वो वापस पॉजिटिव अप ट्रेंड के सिग्नल आपको देखने को मिलने चाहिए। अब यहीं पे मैं बात करूँ अगर निफ्टी की, निफ्टी के फ्यूचर को आप देख सकते हो कि निफ्टी के फ्यूचर में आज की डेट में, ये मई का फ्यूचर है, आज की डेट में जो है पुराना हाई जो 31 मार्च को इसने बनाया था उसको आज ब्रेक किया है निफ्टी ने, जो कि अच्छी पॉजिटिव बात है। और कॉन्टिन्यूअस आप देखिए hour by hour, first hour में सेलिंग देखने को मिली, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ देखिए एकदम बाइंग और बढ़िया बाइंग जो है हर आवर में आज निफ्टी में देखने को मिली है। अब लेकिन क्रिटिकल सपोर्ट लेवल जो है वो 9040 के आसपास का है।
वो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, वो पार करना काफ़ी जरूरी है। चलिए हमने बात करी यहाँ पे तीन स्पेशलिटी केमिकल से रिलेटेड, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। और स्पेशलिटी केमिकल तो भाई बहुत ही ज़बरदस्त एरिया है और फ्यूचर है इसका, डेफिनेटली बड़ा फ्यूचर है SPECIALITY CHEMICALS का। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप शेयर कर सकते हो। और अगर आपको इस तरीके से basic technical analysis and although मैं सारी वीडियोस में कवर किया करता हूं कि किस तरीके से लोअर हाई लोअर लो, किस तरीके से ट्रेंड रिवर्सल, पर पूरी एक कंप्लीट सीरीज मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखी हुई है, उसके लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। और वहाँ पे यही बताया गया है कि उसमें कुछ अलग सा नहीं, बस यही बताया गया। और साथ के साथ जो मेंबर ज्वाइन करते हैं उनको प्रैक्टिस करवाई जाती है, कोई टिप या रिकमेंडेशन हमारी तरफ से नहीं दी जाती है, बस प्रैक्टिस करवाई जाती है और उनकी प्रैक्टिस को रिव्यू करवाया जाता है। और लोग ऑलरेडी वहाँ पर ट्रेड लेना स्टार्ट कर चुके हैं प्रैक्टिस करने के बाद, जो कि अच्छी बात है, प्रॉफिट भी कमाने लग गए हैं। और फिलहाल वाइंड अप करता हूँ, वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you for watching the video.